Assalamu alaikum dear students. Good morning to all of you. I hope you are all well there. Dear students, open up your book at page number 69. So today we have our topic time and money. हम करने जा रहे हैं टाइम एंड मनी और टाइम एंड मनी में हमारा जो फर्स्ट सब टाइटल है वो है डेज ऑफ द वीक ठीक है? डेज ऑफ द वीक क्या होता है? डेज होते हैं दिन वीक होता है हफ्ता। हफ्ते के दिनों के नाम, ठीक है? हफ्ते के दिनों के नाम जो डेज होते हैं संडे मंडे वो नाम आपने यहाँ पे लर्न करने हैं। अब क्या है? There are seven days in a week ठीक है? एक हफ्ते में कितने दिन होते हैं? सेवन ठीक है? ये आपने लर्न करना है। There are seven days in a week एक हफ्ते में कितने दिन होते हैं? सेवन डेज अब कौन कौन से होते हैं? वो नाम आपने लर्न करने हैं। Sunday Monday Tuesday two Wednesday Thursday just a few Friday Saturday that's all for you ठीक है? ये आपको नाम दिए गए हैं। कौन कौन से डेज ऑफ द वीक होते हैं? दिन कौन से होते हैं? पहले कौन सा आता है? संडे फिर Monday Tuesday Wednesday Thursday Friday and Saturday कितने हुए ये? सेवन डेज एक वीक में कितने डेज होते हैं? सेवन डेज होते हैं, ठीक है? डेज ऑफ द वीक कितने? There are seven days in a week Sunday Monday Tuesday two Wednesday Thursday just a few Friday Saturday that's all for you ठीक है? आपने ये डेज लर्न करने हैं, ठीक है? Now colour the T shirts of the dwarf as per the colour key dwarf बोलते हैं बोने को। अब जैसे ये बताए हुए हैं, इनके यहाँ पे नाम भी लिखे हुए हैं और इनको रैंकिंग भी दी हुई है, ठीक है? फर्स्ट कौन सा है सेकंड कौन सा है? आपने क्या करना है, इनकी टी शर्ट को कलर करना है एज़ पर कलर की। अब यहाँ पे हमें ये दिया हुआ है और ये कलर की यहाँ से हमें वही कलर सेम चूज़ करके यहाँ करना है। अब जैसे यहाँ फर्स्ट कलर ग्रीन है तो फर्स्ट कौन सा है? फर्स्ट संडे तो फर्स्ट डे कौन सा? संडे तो इसकी टी शर्ट को आपने ग्रीन कलर करना है। सेकंड आ गया रेड तो सेकंड कौन है? मंडे ये तो इसकी टी शर्ट को रेड करना है। ये आपने बुक पे ही करना है ओके नाउ अब मैंने एक वर्कशीट ली है, इसमें आपने क्या करना है? Drag and drop the day that comes after the given days ठीक है? आपको दो डेज दिए हैं, तीसरी ब्लैंक है और आगे दो ऑप्शन दिए हैं। आपने क्या करना है, दो डेज़ के बाद तीसरा डे कौन सा आता है वो इन दो ऑप्शन में से चूज़ करना है, ठीक है? जैसे संडे मंडे इसके बाद क्या आएगा? संडे मंडे ट्यूसडे तो ये ट्यूसडे यहाँ है, ये आपने ऊपर यहाँ पे लिखना है इस जगह, ठीक है? ट्यूसडे ठीक है, यहाँ पे। नेक्स्ट है हमारा पास फ्राइडे सैटरडे, अब डैश, फ्राइडे सैटरडे और फिर क्या आएगा? संडे। तो आपने ये वाला जो संडे है ये ऊपर लिखना है। वेडनेसडे थर्सडे, उसके बाद क्या आएगा? फ्राइडे। जब आप ये सेवन डेज अच्छे से लर्न कर लोगे तो आपको ऑटोमेटिकली ये ब्लैंक्स फिल हो जाएंगी। ओके, तो ये वाला काम जो है ये आपने नोटबुक पे करना है, पिक्चर्स नहीं ड्रा करनी है, सिर्फ इसी तरह बताना है। ठीक है, so this is enough for today. Thank you, अल्लाह हाफिज़।